नमस्कार। कार्यक्रम Swasth Jeevan में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। दर्शकों, जोड़ों का दर्द एक आम समस्या है, लेकिन हम जोड़ों के दर्द को नज़रअंदाज कर देते हैं और बहुत बार ये होता है कि कोई पेन किलर खा ली, कोई दर्द निवारक दवा खा ली और लगता है कि अब सब ठीक हो जाएगा। लेकिन ये लापरवाही दर्शकों कई बार बहुत नागवार गुजरती है। यानी जब लगातार जोड़ों का दर्द परसिस्ट करे तो और उपचार समय रहते ना किया जाए तो बहुत सारी गंभीर समस्याएँ तो हो सकती हैं, साथ ही साथ जो जॉइंट्स में बहुत सारे विकार आने शुरू हो जाते हैं। आयुर्वेद में जोड़ों के दर्द का सटीक उपचार है, क्योंकि आयुर्वेद कारणों के साथ-साथ लक्षणों को पड़ताल करते हुए क्या चीज़ें खाई जाए, क्या चीज़ खान-पान में परिवर्तित किया जाए, इन तमाम चीज़ों पर डायग्नोस करते हुए उपचार पे ध्यान देती है। आइए आज इस कार्यक्रम के माध्यम से हम जोड़ों के दर्द का उपचार आयुर्वेद तरीके से कैसे करें, इसके बारे में अपने एक्सपर्ट्स से जानकारी हासिल करते हैं। लेकिन उससे पहले अपने एक्सपर्ट्स का तारुफ मैं आपसे करवा दूं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर प्रवीण शर्मा। डॉक्टर प्रवीण, आपका बहुत बहुत स्वागत।
Thank you.
डॉक्टर प्रवीण इस विधा के एक्सपर्ट तो हैं ही हैं, साथ ही साथ वो वर्तमान में जिला आयुष अधिकारी के तौर पर कार्यरत हैं और चिकित्सा क्षेत्र में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। डॉक्टर प्रवीण, जैसा कि टॉपिक है, थोड़ा कॉमन सा टॉपिक है, लगता है कि, और मुझे लगता है कि बतौर फिजिशियन आपके पास डे टू डे प्रैक्टिस में जोड़ों के दर्द के बहुत सारे पेशेंट्स आते होंगे, लेकिन डॉक्टर साहब, ताकि लोग दर्शक समझ सकें, आयुर्वेद में जोड़ों के दर्द को का व्याख्यान कैसे किया गया है और कितने प्रकार का जोड़ों का दर्द कहा गया है?
आयुर्वेद में वात रोग जो हैं वो अस्सी प्रकार के कहे गए हैं और जोड़ों का दर्द भी उनमें से एक है। और ख़ासकर अगर जोड़ों के दर्द की हम बात करें तो मोटे तौर पर इसमें तीन बीमारियाँ कही गई हैं जिसमें वात का सम्मिलन साथ में रहता ही है, क्योंकि आयुर्वेद में कहा गया है कि वात के बिना दर्द नहीं होता है। जैसे इसमें आमवात, वात रक्त और संधिवात, ये तीन बीमारियाँ हैं जिनमें कि जोड़ों के दर्द को वो आक्रांत करती हैं, जोड़ों के दर्द को वो कारण बनती हैं और रोगी चिकित्सा लेने चिकित्सक के पास पहुंचता है।
डॉक्टर प्रवीण, आपने कहा कि आयुर्वेद में वैसे तो 80 तरह के वात रोगों का विवरण है, लेकिन मुख्य तौर पर आपने कहा कि आमवात, संधिवात या आप और तीसरी चीज़ आपने वात रक्त की बात कही, ये तीन चीज़ जो है मुख्य तौर पर जो है जिनको आम भाषा में जॉइंट पेन्स या जोड़ों का दर्द कहा जाता है।
जी।
चलिए डॉक्टर साहब, सिलसिलेवार चर्चा करते हैं ताकि दर्शक थोड़ा लाभ ले सकें हमारी इस चर्चा का। आमवात की आपने चर्चा की, जिसे अंग्रेजी में रूमेटिक आर्थराइटिस भी कहते हैं, ये डॉक्टर साहब वास्तव में है क्या और इस बीमारी के कारण क्या है?
जी, आमवात जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, आम और वात। वात तो जिसको हम लोक भाषा में वायु कहते हैं वो है, और वात पित्त कफ तीन दोष आयुर्वेद में माने गए हैं। वही दोष वात रो दोष इसमें कारण बनता है दर्द का, साथ में आम का इसमें इसके साथ सहयोग रहता है।
डॉक्टर साहब, ये आम क्या है?
हाँ, आम यानी मोटे तौर पर हम जो इसको आम भाषा में आम कहते हैं, यानी इस प्रकार की हमारी जब हमारा आहार विहार, हमारा जो रहन सहन है, खान पान इस प्रकार का है जो कि हमारा शरीर ठीक से पचा नहीं पा रहा है, उस वजह से हमारे शरीर के अंदर ऐसे तत्व पैदा हो रहे हैं जो शरीर के लिए उपयोगी नहीं हैं और शरीर पर ही जिन्होंने आक्रमण करना शुरू कर दिया है, जिनको शरीर से बाहर निकालना ज़रूरी है पर निकल नहीं पा रहे हैं और शरीर पर आक्रमण करना शुरू कर दिया है, जो आमवात के रूप में फिर जोड़ों में जैसे दर्द होती है, जकड़ाहट होती है, सूजन होती है, चलने फिरने में समस्या होती है, जोड़ों की जो रेंज ऑफ मूवमेंट है वो घट जाती है।
जी, यानी डॉक्टर साहब वो जो बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है वो ही शरीर के लिए घातक होना शुरू हो जाता है आम बात में, जैसे आपने कहा।
जी जी।
डॉक्टर साहब, मेरा एक सवाल और है जो हम जब भी चर्चा करते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस या ऑस्टियोआर्थराइटिस की, जिस जो जिसे आमवात संधिवात कहा जाता है, तो आम जनमानस को पता नहीं होता कि ये कौन सी बीमारी से मैं, अगर जोड़ों में दर्द है तो कौन सी बीमारी से मैं ग्रस्त हूँ। तो थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कैसे किया जाए, दोनों में अंतर क्या है? पेन तो एक दर्द जो है, जोड़ों का दर्द जो है, ये तो एक कॉमन सिम्टम है दोनों में, लेकिन अगर हमें थोड़ा डिफ्रेंशिएट करना हो दोनों में तो कैसे किया जाए?
जी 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 जी। जी जी, आपने बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा। आमवात में आमतौर पर क्या होता है कि रोगी जो है वो युवा होता है, यंग एज का पेशेंट होता है, खासकर महिलाएँ ज़्यादा आक्रांत होती हैं। और यंग एज में उसमें लक्षण क्या आएंगे कि जकड़ाहट होती है सुबह, शरीर को जब बिस्तर से उठेंगे तो उठने में दिक्कत आएगी, आसानी से मूव करने में वो नहीं कर पाएगा मूव।
ये आमवात में ये लक्षण है।
आमवात में, आमवात में।
जी
और दर्द भी है लेकिन स्टिफनेस जो है, जोड़ आसानी से चलेंगे नहीं, वो है, स्टिफनेस रहे।
जी जी। जी, अकड़न यानी स्टिफनेस ज़्यादा जॉइंट्स में रहेगी आमवात में।
जी जी, आमवात में।
जी
दूसरा इसमें एक और होता है, कभी ये छोटे जोड़ों में होगा, कभी बड़े में होगा। और क्या रहता है कि कभी बड़े एक जोड़ में ठीक हो जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, 10-15 दिन एक में रहेगा, फिर वहाँ ठीक हो गया, किसी दूसरे जोड़ में चला जाएगा। क्योंकि आम आयुर्वेद में क्या क्या है, वात, वात क्या है, वायु को हम आसानी से रोक नहीं सकते, तो अभी एक स्थान पर रहा, एक जोड़ में रहा और उसके बाद दूसरे जोड़ में चला गया। लेकिन संधिवात में क्या होता है कि संधिवात में रोगी जो आमतौर पर होता है वो उसकी उम्र थोड़ी ज़्यादा होती है।
जी।
आमतौर पर जैसे हम कहें तो महिलाओं में जब इनको माहवारी बंद होती है तब उनको ज़्यादा इस तरीके की समस्या आती है।
जी।
पुरुषों में साठ साल के बाद या पचपन साठ साल के बाद उनमें इस तरीके की लक्षण आते हैं, जोड़ों में दर्द के लक्षण आते हैं, जिसमें बड़े जोड़ ज़्यादातर आक्रांत होते हैं, जिससे हम ज़्यादा काम करते हैं। जैसे जैसे घुटने का घुटने का हो गया, कंधे का हो गया, या हमारी वो बहुत से अलग चीज़ों पर भी डिपेंड करता है, बहुत से अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करता है कि हम काम क्या करते हैं।
बड़े जोड़ डॉक्टर साहब, जैसे घुटने का हो गया। जी। जी।
कोई हमारे किसान भाई हैं, वो काम करते हैं, दिन भर खेतों में काम करते हैं, वज़न उठाते हैं इस तरीके का, तो उनको संभावना है कि वो जोड़ों के दर्द, खासकर घुटने, जिन जोड़ों पे ज़्यादा दर्द पड़, जो प्रेशर पड़ रहा है, ज़ोर पड़ रहा है, उसमें ज़्यादा दर्द होगा।
जी।
कोई जिनको मोटापा है, वज़न ज़्यादा है, तो उसमें संधिवात जल्दी आने के लक्षण ज़्यादा होते हैं।
जी।
मोटापे के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि अगर हमारे शरीर का वज़न सामान्य से चार से पाँच किलो अधिक है तो हमारे घुटनों पर उससे चार से पाँच गुना ज़्यादा, बीस से पच्चीस किलो ज़्यादा वज़न पड़ेगा, जो कि घुटने के लिए जो एक मैकेनिज़्म ईश्वर ने बनाया है, दो हड्डियां हैं उससे जोड़ बना है, उन दोनों के बीच में ईश्वर ने एक कुशन दिया है। जैसे हम बैठे हैं कुर्सी पर, यहाँ कुशन है, बीच में नरम है, ऐसे ही ईश्वर ने एक डिफेंस मैकेनिज्म बनाया कि कभी हमें कोई झटका लगे तो हड्डी से हड्डी को चोट ना पहुँचे, बल्कि बीच में उसके लिए एक शॉक ऑब्जर्वर का काम वो वहाँ करे। तो उसके लिए कुशन जो है, जो कार्टिलेज है जॉइंट, वो घिस जाता है। वो घिसने से क्या होता है कि फिर दर्द होनी शुरू हो जाती है और हड्डी के ऊपर हड्डी आ जाए तो फिर काफ़ी ज़्यादा दर्द होती है, मूवमेंट में चलने फिरने में दिक्कत आती
यानी मोटापा, डॉक्टर साहब आपने कहा कि जो मोटापा है, ओबेस, जो ओबीस हैं लोग, वो ज़्यादा प्रोन है इस बीमारी के लिए जिसे संधिवात या ऑस्टियोआर्थराइटिस जिसे कहा जाता है।
है। जी।
एक तो बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ आपने ये कही। दूसरा आपने कहा कि संधिवात में और आमवात में डिफरेंस ये है कि संधिवात जो में जो एक काफ़ी जो थोड़ा अधेड़ आयु वर्ग के जो लोग हैं, चाहे महिलाएं हैं जो इस महामारी बंद होने के दौर से गुजर रही हैं, मीनोपॉज की जो स्टेज होती है, या फिर जैसे आपने कहा कि पचास वर्ष से अधिक आयु वर्ग।
जी।
और दूसरा आपने एक और महत्वपूर्ण चीज़ भी की जो जिनका कार्य क्षेत्र कुछ इस तरह का है, तो या बैठने की का ज़्यादा है या फिर खेतों में ज़्यादा काम करते हैं, तो जो वेट बीयरिंग जॉइंट जॉइंट्स हैं वो ज़्यादा प्रभावित होते हैं।
जी जी।
डॉक्टर साहब, लक्षण कुछ तो आपने डिफरेंस, कुछ तो ये पता चल जाएगा कि उन लक्षणों से ही कि इनमें ये डिफरेंस है, और क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं डॉक्टर साहब आमवात और संधिवात के?
आमवात और संधिवात के लक्षणों में सूजन होगी जॉइंट्स में, ज़्यादा बढ़ जाएगी समस्या तो उसमें जॉइंट में पानी भी भर सकता है।
जी, जॉइंट्स में बिल्कुल। जी। जी।
और संधिवात में जो अब बहुत ज़्यादा अगर एडवांस स्टेज में चला गया है तो रोगी को खासकर सीधा चलने में, जब समतल भूमि पर चलने में इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, लेकिन चढ़ाई चढ़ने में और उतराई उतरने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है।
जी।
जबकि आमवात में क्या रहता है कि आमवात में तो स्टिफनेस ज़्यादा रहती है और वो सर्दियों के मौसम में या मौसम पर भी डिपेंड करता है, बरसात का मौसम होगा, सर्दियों का मौसम होगा तो स्टिफनेस ज़्यादा रहेगी, जबकि गर्मियों में थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा।
जी। जी। जी, बढ़ जाएगी स्टिफनेस ज़्यादा होगी। जी।
जबकि संधिवात में इस प्रकार की जो मौसम के साथ एसोसिएशन है वो रहती है पर कम रहती है।
इतनी ज़्यादा नहीं है।
खासकर सर्दियों में थोड़ा सा संधिवात में जोड़ों में दर्द, क्योंकि ठंड में ठंड में वात बढ़ती है, ठंड के इस गुण के कारण ठंड में जो है वो दर्द बढ़ सकती है।
जी। स्वाभाविक तौर पर ठंड से बढ़ सकता है। जी। लेकिन जैसे आपने कहा कि चलने फिरने में, उतराई चढ़ाई में दिक्कत ज़्यादा हो सकती है क्योंकि वेट बियरिंग जॉइंट्स जो है वो ज़्यादा प्रभावित होते हैं।
जी।
डॉक्टर साहब, एक और चीज़ की आपने बात कही, वात रक्त यानी गाउट, ये क्या है?
जी। वात रक्त, जैसा कि वात इसके साथ भी, इस बीमारी के साथ भी जुड़ा हुआ है, और रक्त यानी इस प्रकार के तत्व हमारे शरीर के वो रक्त के अंदर चले गए हैं जो वात के साथ मिलकर हमारे जोड़ों में अटैक करते हैं।
जी।
जोड़ों में सूजन, दर्द, लाली और वहाँ पर जो मूवमेंट है, जॉइंट मूवमेंट, उस जोड़ को हिलाने डुलाने में ज़्यादा समस्या होती है, इस तरीके के वो हैं।
तो ये कौन से जॉइंट्स ज़्यादा प्रभावित होते हैं डॉक्टर साहब?
ये आमतौर पर वात रक्त में ये देखा जाता है कि जो पैर के जोड़ों से शुरू होता है और पैर के बड़े अंगूठे के जोड़ से आमतौर पर ये शुरू होता है और लाली होती है, और कई बार इतना ज़बरदस्त अटैक होता है कि रात को रोगी जो है, जो स्वस्थ व्यक्ति सोता है, वो आधी रात को पैरों में इतना ज़्यादा दर्द होता है कि आधी रात को वो उठ के बैठ जाता है।
एक्क्यूट एंड बहुत एक्स्ट्रा शूटिंग पेन होती है।
हाँ जी, हाँ जी, और इसमें जलन भी होना एक कारण रहता है क्योंकि रक्त के साथ मिला होता है तो रक्त दूषित होता है इसमें, और इस प्रकार के खान पान के कारण होता है जो कि रक्त को दूषित करता है।
जी।
पित्त वर्गीय आहार विहार जैसे हम लेंगे, आहार विहार हमारा ऐसा होगा, गर्म चीज़ें खाएंगे। आमतौर पर जो लोग मदिरा सेवन करते हैं, कोई किसी ने रात को दारू पी ली और बियर पी ली तो रात को सो गए, तो सुबह तक कहीं दो तीन बजे तक कहीं ऐसे इस तरीके का अटैक आ जाता है। तो चिकित्सक को इस प्रकार की हिस्ट्री काफ़ी मिलती है कि रोगी ने शाम को पार्टी की और आधी रात को दर्द हो गया।
गाउट में जो है ये इस तरह के लक्षण ज़्यादा देखने को मिलते हैं जैसे आप डे टू डे प्रैक्टिस में आप ऑब्जर्व करते हैं।
जी। जी। जी।
डॉक्टर साहब, कारणों की आपने विस्तार से चर्चा की तीनों की, और मुख्य तौर पर मोटे मोटे जो आपने जो आप मुख्य तौर पर कारण बताए हमारे दर्शकों के लिए, आपने कहा कि खान पान का अनियंत्रित होना, दिनचर्या हमारी अनियंत्रित होना और उसके साथ साथ कुछ चीज़ें ऐसी जैसे ओबीस है या फिर एक्सरसाइज बहुत कम या फिर एक्सरसाइज ज़रूरत से ज़्यादा, जहाँ और किन्हीं विशेष जोड़ों के ऊपर जो है वो ज़्यादा प्रभाव और किसी की एक्सरसाइज कम, ये बहुत सारे कारण आपने बताए।
बहुत ज़्यादा।
डॉक्टर साहब, इससे पहले कि मैं उपचार पे जाऊं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं डॉक्टर साहब जो बड़ी कॉमन देखने को मिलती हैं, समस्याएं आमतौर पर आप आसपास जो आपके जान पहचान के लोग हैं वो बताते हैं इस तरह के लक्षण, जैसे कोई टेनिस एल्बो की बात करता है या फिर कोई लोअर बैक पेन की बात करता है, एल फोर एल फाइव में दर्द दर्द होना शुरू हो गया जी, या फिर नी जॉइंट्स में कि खड़खड़ाहट की आवाज़, कड़कड़ की आवाज़ होनी शुरू हो जाती है, या फिर पौड़ी चढ़ते नीचे उतरते जो है तब भी पेन शुरू हो जाती है, जो कॉमन समस्या है। ये क्या है डॉक्टर साहब, इन तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा ज़रूर बताएं हमारे दर्शकों की जानकारी के लिए।
जी, इसमें मैं दर्शकों से ये बात साझा करना चाहूँगा कि हम अपने शरीर को सिर से लेके पैर तक के सभी जोड़ों को चलाएं, उसको इसकी गति, इसको जो रूटीन में इसके लिए एक्सरसाइज इस तरीके की करें ताकि किसी पे ज़्यादा जोर ना पड़े और किसी को बिल्कुल भी, किसी जोड़ को बिल्कुल भी काम ना करना पड़े।
जी। जी।
क्योंकि हमारे जो शरीर के जोड़ों का जो ये तंत्र है सारा, ये हमारे मसल्स और जो हड्डियों के जोड़ हैं इनके आपस में समन्वय से बनता है। उसके लिए नियमित योगाभ्यास ज़रूर करें, क्योंकि हमने इनको पूरा शरीर हमारा इन दो ही सिस्टम पे खड़ा है, स्केलेटल सिस्टम और मस्कुलर सिस्टम, सपोर्ट कर रहे हैं एक दूसरे को। तो इसके लिए हम नियमित योगाभ्यास अपने जीवन में शुरू करें और उसके लिए बहुत बढ़िया पैकेज हमारे जो योगाचार्य हैं उन्होंने कहा है कि सूर्य नमस्कार, सूर्य नमस्कार सिर से लेके पैर तक पूरे शरीर के लिए सबसे बेहतर पैकेज है।
जी।
बड़े कम समय में हम पूरे शरीर के जोड़ों को गति दे सकते हैं जितनी देनी चाहिए, और इससे प्रिवेंशन भी होगी आगे बीमारी की और थोड़ा सा क्योर भी होगा। क्योर के लिए हालांकि मैं ये चाहूँगा कि अगर किसी को किसी विशेष जोड़ में दर्द है तो उसके लिए वो हमारे जो आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी हैं अलग अलग स्वास्थ्य केंद्रों में और अस्पतालों में उपलब्ध, उनके पास जाएं, उनके पास जाकर उनसे विशिष्ट सलाह लें उस रोग विशेष के लिए, उस जोड़ विशेष की उस परिस्थिति के लिए।
जी डॉक्टर साहब, एक बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ आपने कही कि हम आमतौर पर क्या करते हैं कि अपने कार्यशैली के चलते या फिर कुछ योग पर्टिकुलर कुछ एक्सरसाइज के चलते कुछ जॉइंट्स की मूवमेंट्स तो करते हैं और या फिर ज़्यादा कर लेते हैं, और कुछ जॉइंट्स हमारे बॉडी के ऐसे होते हैं जिन पे हम ध्यान नहीं देते हैं और जिनकी मूवमेंट नहीं करते हैं। परिणाम स्वरूप ये हो जाता है कि फिर वो जो जॉइंट्स जिन पे ज़्यादा आप फोकस या ज़्यादा काम जिनसे ले रहे हैं वो उनमें भी दर्द होनी शुरू हो जाती है और जिनको आपने बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, जिनकी मूवमेंट आपने रिस्ट्रिक्ट की है, उनमें प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। तो एक आप आयुर्वेदिक फिजिशियन के तौर पर आपकी एक बहुत महत्वपूर्ण सलाह मुझे लगता है हमारे दर्शकों के लिए कि पूरे बॉडी के हर एक जॉइंट्स, छोटे जॉइंट्स, बड़े जॉइंट्स, बीरिंग जॉइंट्स, हर तरह से आपने कहा पैर के अंगूठे से लेकर, तो इन सब जॉइंट्स की जो है वो लगातार बार बार नियमित तौर पे जो है वो एक्सरसाइज होना ज़रूरी है, दोनों की सबकी मूवमेंट्स होना ज़रूरी है, जिसके लिए आपने बतौर फिजिशियन योग की चर्चा की है, आपने सूर्यासन की बात भी कही और क्या-क्या चीज़ें की जा सकती है इसमें वो भी मैं आपसे ज़रूर जानूंगा। लेकिन डॉक्टर साहब एक और सवाल आता है, आमतौर पर हम क्या करते हैं कि पेन हो रही है तो चूँकि अपनी दिनचर्या में सब व्यस्त होते हैं, बच्चे अपने पढ़ाई की वजह से व्यस्त है, ऑफिस के कामकाज में लोग उसमें व्यस्त हैं, खेत में काम करने वाले लोग उसमें, आप अपने व्यवसाय, आप अपने कार्यक्षेत्र में सब व्यस्त हैं, तो लगता है समय नहीं है, अभी सिर्फ पेन ही तो है इसी जॉइंट्स में, घुटने में या कलाई में कहीं भी, तो पेन किलर ले ली, पता चला कि वो ठीक हो गया थोड़े दिन, अगले दिन हुआ तो अगले दिन फिर पेन किलर ले लिया। मान लीजिए उन दर्शकों के लिए खासकर जो इस तरह की लापरवाही करते हैं, उन पेशेंट्स के लिए, मान लीजिए अगर लगातार हम इसी तरह से टाल मटोल करते हुए पेन किलर लेते हुए चल, काम चलाते रहें तो क्या गंभीर परिणाम हो सकते हैं, क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है लेटर स्टेज में?
जी, आपने बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा। इसके दो तरह के परिणाम हो सकते हैं। एक तो ये कि हमने सेल्फ मेडिकेशन की, बिना किसी चिकित्सक से सलाह लिए हमने दवाई खाई, नहीं खाई, बिल्कुल कोई भी नहीं।
यानी पेन किलर या कोई भी मेडिकेशन बिना परामर्श के लेना बहुत घातक है।
जी, तो उस व्यक्ति ने जी
क्या हो सकता है डॉक्टर साहब अगर लगातार बिना, वो भी जरा जरूर हमारे दर्शकों के लिए आगाह के तौर पर बताएं।
जी जी। इसमें जो सबसे पहली बात कि बिना चिकित्सक की सलाह के दवाई ना लें और ख़ासकर पेन किलर्स, क्योंकि आने वाले अभी आजकल जो इस तरीके के केसेस हैं वो बहुत बढ़ गए हैं, जिसमें किडनी फेलियर और इस तरीके के जो दूसरी जो समस्याएं आ रही हैं सेल्फ मेडिकेशन की वजह से, वो हो सकता है।
जी। जी। जी।
और दूसरा कि उस रोग के लिए, जिस बीमारी के लिए हमने दवाई खाई, क्योंकि हमने किसी विशेषज्ञ को तो दिखाया नहीं, किसी चिकित्सक को दिखाया नहीं, तो उसमें भी आगे वो उस स्थिति तक जा सकती है जहां उसका उपचार मुश्किल हो सकता है या असंभव भी हो सकता है।
जी बिल्कुल। जी। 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 जी।
अब किसी जोड़ में इस तरीके की डिफॉर्मिटी आ गई, हमने दवाइयाँ खाई दर्द के लिए और हम लगातार कुछ दिनों तक दवाई खाते रहे, हमारे कोई दर्शक या हमारे कोई भी जो ऐसे हैं, तो वो ऐसा ना करें, नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में जाकर आयुर्वेदिक स्वास्थ्य केंद्र में जाकर वहाँ चिकित्सक से सलाह लें और वहाँ जाने का समय रहते समय रहते।
जी। जी। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी। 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 और समय रहते उपचार उपचार लें। जी जी
और ज़रूरी नहीं है कि आपको वहाँ पर जाकर आपको औषधियाँ ही दी जाएंगी, ज़रूरी है औषधियाँ खानी।
जी
आपको हो सकता है हमारा चिकित्सक जो वहाँ बैठे हैं, आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी, वो आपको घरेलू उपचार कुछ ऐसे बता दें जो आपके किचन में उपलब्ध हैं, आपको बाज़ार से दवाई खरीदने की भी ज़रूरत नहीं है।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी
और कुछ इस तरीके के उपचार आपको बताएंगे जो कि आपके जोड़ों को पहले से और स्वस्थ करेंगे और बिना औषधि के स्वस्थ हो जाएंगे।
जी जी। बहुत महत्वपूर्ण चीज़ आपने डॉक्टर साहब कही कि उसके अगर इस तरह की अगर लगातार परसिस्ट करता है इस तरह का जॉइंट पेन, तो सेल्फ मेडिकेशन के जो नुकसान है वो अलग। और दूसरा आपने कहा कि समय रहते उपचार ना करने से वो जो जॉइंट्स की डिफॉर्मिटी है वो बढ़ जाएगी और फिर उपचार करना जो है वो दूभर या मुश्किल हो सकता है। डॉक्टर साहब, जब आपके पास पेशेंट आता है ये इस तरह की बीमारी लेके जॉइंट पेन, आमतौर पर तो लक्षण देख के आप बता देते हैं कि इस पेशेंट को ये समस्या है, यानी आमवात या संधिवात गाउट में से क्या है। लेकिन उसके बावजूद भी डॉक्टर साहब कुछ पुष्टि करने के लिए क्या कुछ डायग्नोसिस करने के लिए आप कोई इन्वेस्टिगेशन, जांच पड़ताल की प्रक्रिया से भी गुजरते हैं?
जी, इसमें सबसे पहले तो हम नाड़ी परीक्षण करते हैं और खाली पेट सुबह रोगी आते हैं तो नाड़ी परीक्षण से वो हम लग जाता है पता कि हम किस रोगी को क्या समस्या है।
जी बिल्कुल। जी
लेकिन एक तो रोगी की संतुष्टि के लिए और दूसरा अपनी इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए कि हमने किया है, पुष्टि करने के लिए हम उसके इन्वेस्टिगेशन, जो छोटी मोटी इन्वेस्टिगेशंस होती हैं वो टेस्ट करवाते हैं।
बिल्कुल, पुष्टि करने के लिए। जी बिल्कुल। जी जी। कौन कौन सी डॉक्टर साहब?
जैसे अब आर्थराइटिस में इस तरीके के भी हमने यूरिक एसिड किसी का बढ़ गया है, जैसे आम तो वात, आम वात रक्त में जो है उसमें वो यूरिक एसिड बढ़ा हुआ मिलता है, तो हम उसको पुष्टि करने के लिए हम टेस्ट करवा लेते हैं।
जी बिल्कुल। यूरिक एसिड बढ़ जाता है। जी
और आम वात में भी इस तरीके के जो टेस्ट्स होते हैं, जैसे आर ए फैक्टर पॉजिटिव होता है, एंटी सी सी पी या ए एन ए, इस तरीके के टेस्ट होते हैं जो हम करवाते हैं। और उसके लिए फिर आम वात में, क्योंकि आम वात एक इस प्रकार की बीमारी है जो शरीर के अंदर इस तरीके के तत्व पैदा हो जाते हैं जो शरीर पर आक्रमण शुरू कर देते हैं, तो हम उसके जो डिफेंस मैकेनिज्म है, उसका जो इम्यून सिस्टम है, उसके रिस्पॉन्स को मॉडिफाई करने के लिए आयुर्वेदिक बहुत अच्छी औषधियाँ हैं, उनको हम देते हैं, जिससे कि उसमें बहुत बार वो नेगेटिव भी आ जाता है, आर ए फैक्टर नेगेटिव भी केसेस आ जाते हैं।
जी बिल्कुल। जी जी डॉक्टर साहब, वैसे तो आमतौर पर जैसे आपने कहा कि जब पेशेंट आता है उसके जो लक्षण है, सिम्टम्स, वो और आप नाड़ी परीक्षण जो आप करते हैं बतौर आयुर्वेदिक फिजिशियन फिजिशियन जो है वो उससे आप जो है वो कर लेते हैं मोटे मोटे तौर पर डायग्नोज कि ये समस्या इस तरह की समस्या है, यानी आमवात है, संधिवात है, गाउट है, क्या है। लेकिन फिर भी पुष्टि करने के लिए चूँकि आज की तारीख में चिकित्सा विज्ञान ने बहुत उन्नति कर ली है, तो दूसरी डायग्नोसिस से पहले जो है इन्वेस्टिगेशन के जांच पड़ताल की बहुत सारी सुविधाएँ उपलब्ध हैं, तो आप कुछ टेस्ट करा लेते हैं, उससे आप पुष्टि कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, बात आती है उपचार की।
जी।
आपने उपचार वैसे तो साथ साथ था आपके, चूँकि आयुर्वेदिक फिजिशियन आप कारणों पे पहले फोकस करते हैं और उसी हिसाब से निदान भी करते हैं। साथ साथ आपने डॉक्टर साहब जब हम बीमारी की चर्चा कर रहे थे तो साथ साथ आपने उपचार के तौर पर कुछ हिंट्स, कुछ संकेत भी दिए। जैसे आपने कहा कि एक्सरसाइज जो है हर जॉइंट की करना अनिवार्य है, खान पान में कुछ चीज़ों की ध्यान देने की ज़रूरत है, सेडेंटरी लाइफ को अवॉइड करना, ये भी आपने बहुत महत्वपूर्ण चीज़ की। और आपने योग पे फोकस किया कि योग आप जरूर करें। और आपने योग जो है एक सूर्य नमस्कार तो सबके लिए कॉमन बताया कि सूर्य नमस्कार आप जरूर करें, इरिस्पेक्टिव ऑफ दैट कि आपको कौन सी बीमारी है, आमवात संधिवात कौन सी। इसके अलावा डॉक्टर साहब मोटे तौर पर उपचार के तौर पर क्या किया जाए, परहेज, घरेलू उपचार या परहेज के तौर पर?
घरेलू उपचार के तौर पर मैं बताना चाहूँगा हमारे दर्शकों को कि एक तो अपना जो लाइफस्टाइल है उसको तो आप ठीक रखें ही, है ना, और उसके साथ एक इस प्रकार का हम जो हमारे पास किचन में उपलब्ध है ऐसी चीज़ें, जैसे मेथी, अजवाइन, सौंठ, हल्दी, अश्वगंधा और मीठी सुरंजान, इन सब का हम चूर्ण बनाकर अपने टेस्ट के अनुसार दूध के साथ या गर्म पानी के साथ एक एक चम्मच सुबह शाम लेंगे तो ये न सिर्फ आपके शरीर के जोड़ों के दर्द बल्कि आप पूरे शरीर में हो रहे दर्द को, कहीं भी दर्द हो, वात विकार को ठीक करेगा और पाचन संस्थान को भी ठीक करेगा।
जी। क्या क्या, जैसे कि? जी। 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 वात विकार को ठीक करेगा। जी। जी।
थोड़ा सा इसमें अगर चाहें तो अपनी प्रकृति के अनुसार थोड़ा कुटकी भी मिला सकते हैं, जिससे इसका पाचन भी और बेहतर हो जाएगा।
जी। जी।
और जो।
ये ये जो घरेलू चिकित्सा है ये आप शुरुआत कर सकते हैं। और उसके अलावा डॉक्टर साहब आपने कुछ चीज़ें तो आपने बताई कि जो है किन चीज़ों का ध्यान रखें, किन चीज़ों का ध्यान ज़्यादा रखने की ज़रूरत है और कुछ चीज़ें आप अवॉइड करें। डॉक्टर प्रवीण, आप स्टूडियो में आए, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, आपका स्टूडियो में आने के लिए, महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, इस आशा और विश्वास के साथ कि जो भी जानकारी हमने आपको दी उससे आप जरूर लाभान्वित होंगे। अगले अंक में एक नए विषय और नए विशेषज्ञ के साथ आपसे फिर भेंट होगी। तब तक आप स्वस्थ रहिए, अपना ख्याल रखिए और मुझे अपने होस्ट और दोस्त डॉक्टर जगजीवन शर्मा को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।